Hello everyone, Rekha recipe में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ papitamilkshake। इसे आप papayasmoothie भी बोल सकते हैं। बहुत ही ईजी तरीके से मैं बताऊंगी। बहुत ही कम सामान लगता है। पपीता खाना सबको पसंद नहीं होता है, लेकिन ये Smoothie ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। papitamilkshake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पका हुआ पपीता लिया है। कोशिश करें पपीता अच्छे से पका हुआ हो। अब पपीता का जो अंदर वाला ये भाग होता है, इसको अच्छे से निकालें। अगर आप इसको ठीक से नहीं निकालेंगे तो हमारा जो Smoothie है उसमें कड़वा टेस्ट आ जाएगा। तो इसको ठीक से निकालें। मैं इसको ऐसे निकाल दूँगी। आप देख सकते हैं मैं कितना ज़्यादा निकाल रही हूँ। अब मैं पपीते का दोनों साइड से अच्छे से छिलका निकाल दूँगी। पपीते का जब आप Smoothie बना रहे हैं तो कोशिश करें उसको डीप छीलने का। छिलका बिल्कुल नहीं रहना चाहिए पपीते में। इससे हमारी Smoothie में कोई कड़वापन नहीं आएगा। तो यहाँ पर मैंने इसी तरह से दोनों पीस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कैसे पपीता को पील किया है। इसी तरह से मैंने दोनों पीस को अच्छे से छील लिया है। अब इसको छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। जब पपीते को छोटे टुकड़ों में काट कर उसको ग्राइंड करेंगे तो स्मूथली पिसाएगा। जब पपीता को हम ग्राइंड करेंगे तो उसमें कोई लम्स नहीं रहेगा। तो यहाँ पर मैंने ऐसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इतना पपीता दो गिलास Smoothie के लिए काफ़ी है। अब हम Smoothie बनाने की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पर मिक्सर जार लिया है। इसमें हम कटा हुआ पपीता डाल देंगे। डाल दें सारे पपीते को। यहीं पे थोड़े से ice cube डाल दें और एक चम्मच चीनी डाल दें। अगर आपके पास आइस नहीं है तो यहाँ पर ठंडा पानी आधा गिलास डाल दें। पपीता अगर ज़्यादा मीठा है तो चीनी यहाँ पर आधा चम्मच डालें। मीठा आप अपने अनुसार डालें। अब हम यहाँ पर आधा गिलास दूध डालेंगे। हम दो गिलास Smoothie बना रहे हैं तो आधा गिलास दूध मैं अभी यूज कर रही हूँ और दूध हम बाद में यूज करेंगे। यहाँ पर जार का ढक्कन बंद करेंगे और अब चलते हैं पीसने की तरफ। तो मिक्सचर ग्राइंडर को हम 20 से 30 सेकंड तक चलाएंगे। एक साथ सारा दूध डाल देंगे तो यहाँ पर पीसने में परेशानी होगी, तो आधा दूध हम बाद में यूज करेंगे। तो यहाँ पर 30 सेकंड बाद इसमें आधा गिलास दूध और डाल देंगे। दूध डाल दें और मिक्सर को 20 सेकंड के लिए और चला लें एक बार। इसे दूध और पपीता अच्छे से मिल जाएगा आपस में। तो यहाँ पे हमारा Smoothie बन के तैयार है। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इस तरीके से बनाया है। अब मैं आपको गिलास में सर्व करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा Smoothie पसंद नहीं है तो इसमें दूध और डाल सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा दूध और बाद में डालूँगी। तो यहाँ पे मैं दूसरे गिलास में भी इसको डाल देती हूँ। पपीता के फ़ायदे तो बहुत सारे होते हैं, ये सबको मालूम है, लेकिन बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं होता है। तो आप उसको किसी भी तरीके से खाने का कोशिश करें, कोई भी मौसमी फल हो उसे ज़रूर खाना चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसके ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता ऐसे क्रश करके डाल देती हूँ, इससे देखने में अच्छा लगेगा और बच्चों को ये बहुत ही पसंद आता है। आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर करें। रेसिपी पसंद आती है like करें, दोस्तों में शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।